स्वागत है आपका इंडिया टीवी देख रहे हैं आप, आपके साथ मैं हूं प्राची पाराशर। बुलेटिन की शुरुआत इस वक्त की एक बहुत बड़ी खबर के साथ करेंगे। पश्चिमी यूपी में खौफ का आतंक, anil dujana मारा गया है। UP STF ने anil dujana को एक मुठभेड़ में ढेर कर दिया है। anil dujana का एसटीएफ ने मेरठ में Encounter किया है। anil dujana ग्रेटर नोएडा के बादलपुर के दुजाना गांव का रहने वाला था। इसका अपना अलग गैंग था। पहले पश्चिमी यूपी में माफिया सुंदर भाटी के लिए काम करता था। anil dujana पर हत्या, अपहरण जैसे कई मुकदमे दर्ज हैं। योगी सरकार ने जिन 61 गैंगस्टर की लिस्ट जारी की थी उनमें बयालीसवें नंबर पर anil dujana भी शामिल था। गौतम बुद्ध नगर से सात माफियाओं के नाम जो हैं वो इस लिस्ट में शामिल किए गए थे, जिसमें आपको बता दें सुंदर भाटी, अनिल भाटी, सिंहराज सिंह भाटी, अमित कसाना, रणदीप भाटी, मनोज उर्फ आसे और anil dujana शामिल था। गौतम बुद्ध नगर में दर्ज सात माफियाओं में से एक anil dujana का आज अंत हो गया है। पुलिस के साथ मुठभेड़ में anil dujana मारा गया है। तो ये बड़ी खबर इस वक्त आपको बता रहे हैं। anil dujana जो कि जमानत पर जेल से बाहर आया हुआ था, लेकिन जमानत की मियाद खत्म होने के बावजूद भी वो जेल नहीं गया था, फरार चल रहा था, लगातार UP STF को छकाने का काम कर रहा था। आज उसका अंत हो गया है। यानी उत्तर प्रदेश में माफिया कोई भी हो, किसी भी धर्म किसी भी जाति का हो, UP STF की रडार पर आएगा। UP STF के साथ अगर भिड़ने की कोशिश करेगा तो उसका भी खात्मा इसी तरीके से होगा जैसा असद का हुआ और अब anil dujana का हुआ। अतुल भाटिया मेरे सहयोगी लगातार ताजा अपडेट्स के साथ हमारे साथ जुड़े हुए हैं। अतुल, और क्या जानकारी मिल रही है? क्योंकि उत्तर प्रदेश में फिलहाल ये तो साफ नजर आ रहा है कि माफिया कोई भी हो, उसकी कोई भी धर्म कोई भी जाति क्यों ना हो, वो जरूर मिट्टी में मिलेगा, उसका खात्मा जरूर होगा।
बिल्कुल, देखिए अभी नई जानकारी हमारे पास प्राची आई है कि दो मामलों में अभी पिचहत्तर हजार रुपए का इनाम जो है वो anil dujana पे था। अभी जो हमें बिल्कुल फ्रेश अपडेट मिला है, जनवरी 2021 से, जनवरी 2021 से जमानत में था जो anil dujana, इसके बाद से जो कोर्ट की तारीख थी उन पर नहीं जा रहा था, तो लगातार एसटीएफ इसको ढूंढ रही थी। कोर्ट ने भी इसको वांटेड किया था, क्योंकि जब आप तारीख पर नहीं जाते हैं तो कोर्ट पूछती है कि आखिर कहां है, उसके बाद उनके ऊपर इनाम किया जाता है। एक मर्डर केस हुआ था जिसमें anil dujana का नाम आया था, जब वो जमानत पर बाहर आया था, उसमें जो महिला थी, जो पीड़ित परिवार था, जो पीड़ित, पीड़ित व्यक्ति था, उसकी पत्नी को धमकाया था। उस मामले में anil dujana सबसे ज्यादा, ज्यादा चर्चित हुआ था। ये जमानत पे बाहर आने के बाद की बात है। इसमें पच्चीस हजार का रिवार्ड जो है वो anil dujana के ऊपर किया गया था और एक दूसरे मामले में पचास हजार का इनाम जो है वो anil dujana पे था। और तो कुल मिला के पिचहत्तर हजार रुपए का इनाम था। और जो हम आपको बता रहे हैं कि जनवरी 2021 से जमानत पे था और उसके बाद से लगातार एसटीएफ की टीम, यूपी पुलिस उसे ढूंढ रही थी। लगातार वो पुलिस के लिए सरदर्द बना हुआ था। और सबसे बड़ी बात प्राची यहाँ पे कि बड़ी वारदात की फिराक में था। सुंदर भाटी खुद अभी जेल में है और नरेश भाटी गैंग के लिए जो है वो लगातार जो anil dujana है वो काम करता था। बाद में नरेश भाटी गैंग से भी अलग हो गया था। कई बार उसने सुंदर भाटी गैंग के ऊपर हमले करवाने की कोशिश की, सुंदर भाटी को मारने की कोशिश की, लेकिन हर बार सुंदर भाटी बच निकला। सुंदर भाटी खुद अभी जेल में बंद है और जो हमें जानकारी मिली है लगभग तीन साल तक जो anil dujana है वो बांदा जेल में भी रहा था। जो धमकी देता था तो बाकायदा जो एक बुलेट यानी कि गोली के साथ चिट्ठी लिख के भेजता था और इतना डर था anil dujana का, क्योंकि वो ग्रेटर नोएडा के ही दुजाना गांव का रहने वाला है और सुंदर भाटी जो है वो भी ग्रेटर नोएडा का रहने वाला है। कहीं ना कहीं जो पूरी गौतम बुद्ध नगर पुलिस है उनके लिए हमेशा ही ये दोनों सरदर्द बने रहे हैं, इसलिए कभी भी इनको जो है वो ग्रेटर नोएडा की लुक्सर जेल के अंदर नहीं रखा गया। भाटी गैंग जो सुंदर भाटी गैंग है और इसके अलावा जो anil dujana gang है उसके कई शूटर्स जो है वो इस समय लुक्सर जेल जो कि ग्रेटर नोएडा में है वहां पर बंद है, लेकिन कभी भी anil dujana या फिर सुंदर भाटी को इन जेलों के अंदर नहीं रखा गया था, क्योंकि पुलिस ये बात अच्छी तरह जानती थी कि वहां पर इनके
जी बिल्कुल, एक बड़ा अपराधी, एक बड़ा गैंगस्टर जिसने उत्तर प्रदेश, खासकर पश्चिमी उत्तर प्रदेश के लोगों को डराया था, उसका कहीं ना कहीं आतंक था पश्चिमी उत्तर प्रदेश में, उसका आज खात्मा हो गया है। और इसी के साथ ये अंदाजा लगा सकते हैं कि उत्तर प्रदेश में जो एक जीरो टॉलरेंस की बात की जाती है, ये देखिए तस्वीरें भी जो हैं वो सामने आ चुकी हैं, Encounter के बाद की तस्वीरें ये है और ये वो स्पॉट है तस्वीरों का जहां पर Encounter हुआ है anil dujana का। दरअसल इसके मेरठ में छिपे होने की जानकारी मिली थी। UP STF ने जैसे ही anil dujana की घेराबंदी शुरू की, उसे सरेंडर करने के लिए कहा, लेकिन फायरिंग शुरू हो गई और फायरिंग के साथ ही जवाबी फायरिंग में anil dujana की मौत हो गई। आप जो तस्वीरें देख रहे हैं एक्सक्लूसिव तस्वीरें हैं, ये मेरठ के उस इलाके की तस्वीरें हैं जहां पर anil dujana को घेरा गया था। UP STF की टीम ने anil dujana को घेरा था और यहीं पर Encounter हुआ था, यानी कि मुठभेड़ हुई थी। anil dujana और UP STF आमने सामने आए थे, फायरिंग हुई थी दोनों तरफ से और इस फायरिंग में anil dujana की मौत हो गई। तो माफिया नंबर 42 यानी 42वें नंबर पर आ, anil dujana का नाम था, जो एक नई लिस्ट उत्तर प्रदेश सरकार ने जारी की थी माफियाओं की। उस 42वें नंबर के माफिया का आज अंत हो गया है, गैंगस्टर का आज अंत हो गया है। आपको यह भी जानकारी दे दें कि इससे पहले anil dujana जेल में बंद था, लेकिन वो जमानत पर बाहर आया हुआ था। जमानत की मियाद खत्म होने के बावजूद anil dujana जो है वो पुलिस के हत्थे नहीं चढ़ पा रहा था। उसके खिलाफ लगातार शिकायतें मिल रही थी, UP STF लगातार दबिश दे रही थी। बीच में जानकारी मिली थी कि anil dujana नेपाल भी भाग सकता है, जिसको लेकर एक पूरा प्लान UP STF ने बनाया और आखिरकार anil dujana UP STF के सामने आया और उसके बाद जो हुआ उससे आप अंदाजा लगा सकते हैं कि क्यों उत्तर प्रदेश में लगातार योगी सरकार की तरफ से दावा किया जाता है कि उत्तर प्रदेश में या तो माफिया प्रदेश को छोड़ देंगे या फिर मिट्टी में मिल जाएंगे। हालांकि असद के Encounter के बाद सियासत ने एक अलग रंग लिया था और इसे धार्मिक एंगल देने की कोशिश की गई थी, लेकिन अब जब anil dujana का अंत हो गया है, anil dujana को भी उसी तरीके से Encounter में ढेर किया गया है जैसे असद का Encounter हुआ था, उसके बाद ये बिल्कुल साफ हो गया है कि योगी सरकार की अपराधियों के प्रति स्पष्ट नीति है। किसी भी अपराधी को, चाहे वो किसी भी धर्म, किसी भी जाति, किसी भी परिवार से ताल्लुक रखता हो, उसका अंत इसी तरीके से होगा, उसे खत्म कर दिया जाएगा या तो जेलों में बंद कर दिया जाएगा। और अगर पुलिस के सामने कोई भी अपराधी आएगा, फायरिंग शुरू करेगा तो उसका भी अंत हो जाएगा। तो ये तस्वीरें आप लगातार देख रहे हैं, तस्वीरें उसी जगह की हैं जहां पर anil dujana का Encounter हुआ है।
इंडिया टीवी हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India TV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।